गुड मॉर्निंग एवरीवन आज हम डिस्कस करेंगे अपने चैप्टर नंबर चैप्टर नंबर थ्री के एक्सरसाइज नंबर 3.4 को। अगर आपने इससे पहले 3.1, 3.2, 3.3 को नहीं देखा है वीडियो तो आप जाके चैनल पे विजिट करके देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम चैप्टर एक्सरसाइज 3.4 को करने से पहले हम क्या करेंगे? सबसे पहले हम चेक अपना बेसिक क्लियर करेंगे, इसके अंदर क्या क्या हमें क्वेश्चन मिलने वाले हैं ना, उससे रिलेटेड पहले हम कुछ नॉलेज लेने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पे जैसे मैंने लिखा हुआ है square versus rectangle square versus rectangle में क्या डिफरेंस है, ठीक है ना। अब यहाँ मैं आपको बताता हूँ, देखो एक साइड है हमारा स्क्वायर, एक तरफ है मेरा रेक्टेंगल, डन है। अब देखो ये हमारा स्क्वायर है, ये हमारा रेक्टेंगल है। रेक्टेंगल में क्या होता है, हमारी दोनों दो अपोजिट साइड्स आपस में इक्वल होती है। जैसे आपको ये दिखाई दे रहा, ये वाली साइड और ये वाली, ये आपस में क्या होंगी, इक्वल होंगी, और ये वाली साइड, ये वाली साइड क्या होंगी, आपस में इक्वल होंगी। जबकि अगर हम स्क्वायर की बात करते हैं, स्क्वायर की चारों साइड्स इक्वल होती हैं, four sides should be equal, इनकी इक्वल होती हैं चारों साइड्स। ओके डन है। अब यहाँ पे देखो डिफरेंस क्या, देखो ऑल साइड्स इक्वल, देखो ऑल साइड्स इक्वल किसमें होती हैं, एक तो स्क्वायर में होती हैं। अगर बात करें रेक्टेंगल की, तो रेक्टेंगल की चारों साइड्स इक्वल नहीं होती, only two sides, up two opposite sides are equal होती हैं। Opposite sides equal and parallel, देखो स्क्वायर में तो अपोजिट साइड्स इक्वल भी होती हैं और पैरेलल भी होती हैं, और रेक्टेंगल के अंदर भी क्या होता है, opposite sides are equal and parallel, पता है ना, ये वाली साइड इसके इक्वल होगी, ये वाली साइड इसके इक्वल होगी। थर्ड पॉइंट हमारे पास फोर इंटीरियर राइट एंगल, देखो इसमें क्या होगा, फोर इंटीरियर राइट एंगल होगा, रेक्टेंगल के अंदर भी हमारा फोर इंटीरियर राइट एंगल होता है। डन है बात। डायगोनल्स बाइसेक्ट ईच अदर, देखो जो डायगोनल्स होते हैं ये अपने आप में क्या करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं एक पॉइंट सेंटर हो पे। जैसे देखो ये पॉइंट है ना, ये पॉइंट सेंटर हो गया, इस पे बाइसेक्ट करते हैं, ये भी बाइसेक्ट करता है, रेक्टेंगल भी और स्क्वायर भी। डायगोनल्स आर परपेंडिकुलर, स्क्वायर में परपेंडिकुलर होते हैं जबकि रेक्टेंगल में नहीं होते। आई होप यहाँ तक आपको क्लियर हुआ होगा। अगर क्वेश्चन पूछा जाता है सभी rectangle, all rectangle should be a square, no, क्योंकि रेक्टेंगल जो है स्क्वायर की सारी प्रॉपर्टी को फुलफिल नहीं करता, इसीलिए हमारा रेक्टेंगल जो है एक स्क्वायर नहीं हो सकता। बट अगर हम स्क्वायर की बात करते हैं, all squares are rectangle, yes all squares are rectangle because squares are fulfil all the requirements of rectangle. I hope आपको क्लियर होगा। अब हम चलते हैं अगले डिफरेंस पे, rhombus versus parallelogram. Rhombus versus parallelogram, देखो ये हमारा रोम्बस है, ये हमारा पैरेललोग्राम है। यहाँ पे देखो ये डिफरेंस लिखा मैंने, ये अगर मैं बात करूँ, देखो ये इसकी पहली बात करता हूँ रोम्बस की, all four sides are equal. Rhombus की हमारी क्या होती है, चारों साइड्स क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। डन है बात, इसकी फोर साइड्स आर इक्वल. अगर मैं इधर बात करता हूँ इसकी पैरेललोग्राम की, तो इसमें क्या होता है हमें पता है, opposite sides should be equal, ठीक है ना। अपोजिट sides क्या होगा, शुड बी इक्वल होगा, but all sides are not equal, जबकि रोम्बस में क्या होता है, ऑल sides are equal. अगर मैं बात करता हूँ दूसरे पॉइंट की, अपोजिट sides पैरेलल, देखो पैरेलल, अ, रोम्बस में क्या होता है, जो हमारी अपोजिट sides होती हैं वो पैरेलल होती हैं, जबकि अगर मैं बात करूं इसमें, अ, पैरेललोग्राम में, इसमें भी क्या होता है हमारा opposite sides are parallel. Done है बात। अपोजिट angles are equal, तो हमारे रोम्बस में भी अपोजिट angles इक्वल होते हैं और पैरेललोग्राम में भी अपोजिट angles क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। थर्ड पॉइंट, अ, फोर्थ पॉइंट है डायगोनल्स आर परपेंडिकुलर बाइसेक्ट्स। देखो डायगोनल्स हमारे जो होते हैं परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स होते हैं, इसके अंदर भी क्या होता है, diagonals are perpendicular bisector. Adjacent angles are supplementary, इसमें भी क्या होता है, एडजेसेंट angles are supplementary. इसका मतलब देखो दोनों में सेम, अ, प्रोसेस हमारा फुलफिल हो रहा है, ठीक है ना। अब हम चलते हैं अपने अगले पेज पे, अगला पेज देखते हैं क्या है हमारे पास। देखो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें ये मैं आपको बता देता हूँ। देखो यहाँ पे दिया हुआ हमारे पास Quadrilateral है, सेफ है, देखो सेफ दे रखे हैं, सेफ किस किस आकार के होते हैं ये, और एक तरफ हमारे पास sides दे रखी हैं, एक तरफ हमारे पास angles, एक तरफ हमारी पैरेलल लाइंस। डन है बात, डन है ना बात ये वाली। अब देखो स्क्वायर में क्या होता है, स्क्वायर के अंदर, स्क्वायर में होता है हमारा फोर सेम लेंथ, हमारी चार साइड इक्वल होती हैं स्क्वायर के अंदर, और फोर राइट angles होते हैं, ठीक है ना, और टू सेट्स होते हैं, दो सेट्स होते हैं। डन है बात। और रोम्बस के अंदर क्या होता है, फोर सेम लेंथ, रोम्बस के अंदर भी फोर सेम लेंथ होती है, टू एक्यूट एंगल होता है और टू ऑब्ट्यूज एंगल। ऑब्ट्यूज एंगल क्या होता है, जो 180 डिग्री से, जो 90 डिग्री से अबव होता है उसको ऑब्ट्यूज एंगल बोलते हैं। एक्यूट एंगल क्या होता है हमारा, जो 90 डिग्री से कम होता है उसको क्या बोलते हैं, एक्यूट एंगल बोलते हैं। इसके अंदर भी क्या होता है, टू सेट्स होते हैं। ट्रेपो, ट्रेप, ट्रेपीजियम या ट्रेपोजॉइड बोल दो आप इसको, इसमें क्या होता है, डिफरेंट लेंथ होती है, ठीक है ना, डिफरेंट लेंथ होता है, डिफरेंट एंगल होता है, इसका एक सेट बनता है। रेक्टेंगल में क्या होता है, दो लॉन्ग और दो शॉर्ट साइड होती है, ये आपको दिखाई दे रही है, दो लॉन्ग साइड है और ये दो हमारी क्या है, शॉर्ट साइड है, और इसके भी हमारे क्या होते हैं, फोर राइट angles होते हैं, दो सेट इसके भी बनते हैं। पैरेललोग्राम में क्या होता है, दो लॉन्ग और दो शॉर्ट, डन है बात, इसके भी दो लॉन्ग और दो शॉर्ट साइड होते हैं, और इसमें भी टू एक्यूट और टू ऑब्ट्यूज एंगल बनते हैं, इसके भी हमारे क्या बनते हैं, टू सेट्स बनते हैं। ओके डन है बात। अब हम चलते हैं, मूव करते हैं अपने अगले पेज पे। देखो अगला पेज है हमारा, यहाँ पे ध्यान से देखना, रोम्बस वर्सेस काइट। देखो रोम्बस की मैंने क्या बताई थी, सा-, जितनी भी sides होती हैं आपस में क्या होती है, इक्वल होती है, four sides should be equal. Done है बात। तो rhombus is a parallelogram where all sides are equal. A B बराबर होगा BC के, BC बराबर होगा CD के, CD बराबर होगा AD के। अगर मैं बात करता हूँ एक काइट के अंदर, इट इज अ quadrilateral, ये क्या होता है, एक Quadrilateral होता है, ठीक है ना, where two pairs of consecutive sides are equal, जो इसके दो पेयर होते हैं ना sides के, वो हमारे क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। डन है बात यहाँ तक, ठीक है ना, two consecutive sides are equal. देखो AB हमारा किसके पैरेलल होगा, AD के। डन है बात ना। ये देखो AB रहा, ये हमारा AB है, यहाँ से यहाँ तक AB है और AD ये रहा। तो देखो ये यहाँ पे क्या होगा, ध्यान से देखना इसको, यहाँ पे देखो ये हमारा क्या हो जाएगा, पैरेलल हो जाएगा, ठीक है ना, डन है बात। अब यहाँ पे देखो ए बी हमारा किसके पैरेलल हो जाएगा, AD के, डन है बात। और यहाँ पे देखो Quadrilateral है, Quadrilateral, अब एक मिनट जस्ट वेट होल्ड करना, दो मिनट, ओके डन है। अब स्टार्ट करते हैं हम अपना। देखो यहाँ पे क्या है, अब यहाँ पे देखो कुछ Quadrilateral दे रखे हैं, यहाँ पे देखना ध्यान से, Quadrilateral हमारे पास, ये देखो, ठीक है। यहाँ पे देखो स्क्वायर है, स्क्वायर में क्या होती है, ऑल sides are equal, done है बात। हमारी क्या होती है, ऑल sides हमारी क्या होती है, इक्वल होती हैं, और जितने भी इसके एंगल होते हैं 90 डिग्री के होते हैं, डन है बात इतनी, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखो रेक्टेंगल में क्या होता है, two opposite sides equal, all angles are 90 degree. जो इसकी हमारी दो अपोजिट sides होती हैं, ये देखिए ये वाली और ये वाली इक्वल होंगी और ये वाली इसके इक्वल होगी। स्क्वायर में हमारी चारों साइड इक्वल होती है, इस चीज़ का ध्यान रखना। और इसके ऑल angles जो होते हैं 90 डिग्री होते हैं। पैरेललोग्राम में क्या क्या होता है, दो अपोजिट sides इक्वल होती हैं, ठीक है ना, और इनके angles क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। ट्रेपोज, ट्रेपोजॉइड या ट्रेपीजियम बोल सकते हैं इसको, टू sides are parallel, इनकी क्या होती हैं, दो sides क्या होती हैं हमारी पैरेलल होती हैं, एक ये वाली एक नीचे वाली, डन है बात। रोम्बस में क्या होता है, हमारी चारों साइड इक्वल होती है ना, पता है आपको, रोम्बस में चारों sides इक्वल होते हैं और अपोजिट sides are parallel, ठीक है ना, अपोजिट sides are parallel और all sides are equal, adjacent pair of sides are equal. इसमें क्या होता है, काइट में एडजेसेंट पेयर ऑफ जो एडजेसेंट होते हैं साइड वो हमारी क्या होती है, इक्वल। देखो एडजेसेंट मतलब ये वाली साइड और इधर वाली साइड क्या होंगी, इक्वल होंगी। देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन है, ऑल स्क्वायर्स आर ट्रेपीजियम। देखो क्या सारे स्क्वायर जो हैं, आ, सारे स्क्वायर ट्रेपीजियम हो सकते हैं, तो देखो यहाँ पे हमारा क्या होगा, ट्रू होगा। क्यों होगा, we also conclude that all squares are trapezium but only some some trapezium are square. देखो स्क्वायर तो ट्रेपीजियम बन सकते हैं, बट जो हमारा ट्रेपीज, कुछ ट्रेपीजियम की बात करें वो स्क्वायर नहीं बन सकते, क्योंकि स्क्वायर हमारा सारी कंडीशन को फुलफिल करता है। अब मूव करते हैं अपने अगले, अगले स्लाइड पे, देखते हैं क्या है अगले स्लाइड पे। देखो यहाँ पे अब देखो हमारे क्वेश्चन स्टार्ट होने वाले हैं। I hope आपको ये सारे बेसिक क्लियर हुए होंगे। अब हम चलते हैं अपने एक्सरसाइज पे। अब यहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा। देखो पहला क्वेश्चन क्या यहाँ पे क्या है, स्टेट वेदर ट्रू, ट्रू और फॉल्स बताना है। ऑल रेक्टेंगल्स आर स्क्वायर, बिल्कुल देखो फॉल्स है, ये नहीं हो सकता है। ऑल स्क्वायर्स आर रेक्टेंगल हो सकते हैं, मैंने पीछे बता दिया इसके बारे में। अब देखो यहाँ पे क्या है, बी वाला पार्ट देखो, बी वाला पार्ट क्या हमारे पास, आ, All rhombus are parallelogram, okay done है। देखो रोम्बस क्या है, सभी रोम्बस पैरेललोग्राम हो सकते हैं, अभी मैंने पीछे डिस्कस करा है। All squares are rhombus and also a rectangle, ये भी बात ट्रू है, ठीक है ना, ये बात, ये भी बात क्या हमारी ट्रू है। देखो क्या क्यों है, यहाँ नीचे लिखा हुआ आप पढ़ भी सकते हो। Since square have the same property of rhombus, देखो स्क्वायर के अंदर क्या होता है, जो स्क्वायर की प्रॉपर्टी होती है वही हमारा रोम्बस की भी प्रॉपर्टी होती है, but not a rectangle, but ये रेक्टेंगल नहीं, नहीं हो सकता, ठीक है, बात डन है। अब देखो यहाँ पे हमारा क्या है, डी, यहाँ पे देखना डी, डी यहाँ पे देखो all squares are not parallelogram, देखो ये रॉन्ग है, all squares are not parallelogram ये रॉन्ग है, क्यों रॉन्ग है, since all squares have same property of parallelogram, ठीक है ना, जो स्क्वायर्स होते हैं सेम प्रॉपर्टी रखते हैं पैरेललोग्राम की, ठीक है ना, तो बात डन है। सिंस ऑल, देखो यहाँ पे, ठीक है ना, तो ये आपको समझ आ गया। अब यहाँ पे देखो ई पॉइंट है, all kites are, all kites are rhombus, देखो जो काइट्स होते हैं हमारे रोम्बस हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। देखो अभी मैंने पढ़ा था ना, पीछे बताया था ना, since all rhombus have equal side, rhombus की इक्वल साइड होती हैं और डायगोनल्स बाइसेक्ट करते हैं ईच अदर, डन है बात। देखो या जी पॉइंट है हमारे पास यहाँ पे, ये भी हो गया। अब देखो जी पॉइंट है यहाँ पे, आ, एक मिनट, ये जी में देखो, हाँ यहाँ पे ये वाला हो गया हमारा, ई भी हो गया, जी, जी देखो आप, जी में क्या है, ऑल पैरेललोग्राम आर ट्रेपीजियम, देखो डन है, ये भी बात सही है, क्योंकि देखो जो हमारा पैरेललोग्राम होती है उसकी अपोजिट साइड इक्वल, इस अपोजिट sides इक्वल होती हैं, और ट्रेपीजियम में भी क्या होती है, टू, अ, जिसकी जो अपोजिट, अपोजिट sides होंगी वो भी इक्वल होंगी, ठीक है ना, तो ये भी ट्रू है। एच क्या है, ऑल स्क्वायर्स आर ट्रेपीजियम, ये भी डन है, सभी स्क्वायर क्या हो सकते हैं, ट्रेपीजियम हो सकते हैं ना, ठीक है, क्योंकि उस रिक्वायरमेंट को फुलफिल करते हैं। अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। देखो अगला क्वेश्चन है हमारे पास, identify the quadrilateral four sides of, पहला पॉइंट है, पहला ए पार्ट है four sides of equal length, और, अ, सेकंड बी पॉइंट है फोर राइट एंगल। देखो अगर ए पार्ट की मैं बात करता हूँ सॉल्यूशन की, rhombus and square have a equal length, ये आपको पता है ना, जो हमारे रोम्बस होते हैं और स्क्वायर होते हैं उनके क्या होते हैं, इक्वल लेंथ होती है, डन है बात ना। रोम्बस की भी चारों साइड इक्वल होती हैं और हमारे स्क्वायर के भी चारों sides इक्वल होती हैं। बी पार्ट का देखो सॉल्यूशन यहाँ पे, बी पार्ट क्या है, स्क्वायर, देखो four right angle, four right angle किसमें बनता है, स्क्वायर में भी फोर राइट एंगल बनता है और रेक्टेंगल में भी फोर राइट एंगल बनता है, ये बात अभी मैंने पीछे डिस्कस कर लिया है। थर्ड क्वेश्चन हमारे पास, देखना ध्यान से, explain how a square is a quadrilateral, और सेकंड पॉइंट है parallelogram, a rhombus and rectangle. ध्यान से देखना, अगर कह रहा, अब मैं Quadrilateral की बात करता हूँ, ठीक है ना, पहले पॉइंट की, a square is a quadrilateral if it has four unequal length of sides, देखो क्या स्क्वायर क्या है, एक Quadrilateral है जिसकी क्या होती है, it has four unequal length of sides, ठीक है ना। तो ये Quadrilateral क्या होता है, देखो सिंपल सी बात है, Quadrilateral क्या होता है, जिसकी दो अपोजिट sides इक्वल होती है, सारी साइड नहीं इक्वल होती, ठीक है ना। तो यह बात डन है। अब देखो बी, अ, सेकंड पार्ट क्या है हमारा, यहाँ पे सेकंड है, देखो a square is a parallelogram. देखो पैरेललोग्राम की बात कर रहा है, स्क्वायर हमारा क्या है, एक पैरेललोग्राम है। Since it contains both pair of opposite sides are equal, ठीक है ना, अपोजिट sides हमारे क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। डन है बात। रोम्बस में क्या होगा, सिंपल सी बात है, रोम्बस में हमारी कितनी साइड होती है, चार साइड, तो square is a already rhombus, ठीक है ना, चार sides होती हैं स्क्वायर की भी और रोम्बस की भी फोर sides होती हैं। Since it has four equal sides and diagonal bisect to each other at 90 degree, ये ध्यान रखना, जो डायगोनल्स बाइसेक्ट करते हैं एट अ 90 डिग्री। अब यहाँ पे, अ, फोर्थ पॉइंट है हमारा rectangle, a square is a parallelogram, done है बात इतनी। Since having each adjacent angle a right angle and opposite sides are equal, rectangle में ही होता ना, जो हमारे एडजेसेंट एंगल होंगे वो 90 डिग्री होंगे और जो अपोजिट sides होंगी हमारी इक्वल होंगी। डन है बात। अब यहाँ पे हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है वो देखते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर यहाँ पे हमारे पास 4, देखो क्वेश्चन नंबर 4 क्या है, इफ, देखो क्वेश्चन नंबर 4 क्या है, name the quadrilateral whose diagonals, देखो नाम बताना है Quadrilateral के, अगर उनके डायगोनल्स क्या हो, बाइसेक्ट करते हो ईच अदर, ठीक है ना। अगर मैं पहले की बात करूं, अगर डायगोनल बाइसेक्ट करते हो ईच अदर, ईच अदर तो क्या होगा, if diagonals of a quadrilateral bisect each other, देखो if a diagonals of a quadrilateral bisect each other then it is rhombus, ठीक है ना, क्या है वो, रोम्बस है। पैरेललोग्राम हो सकते हैं, रेक्टेंगल हो सकते हैं और स्क्वायर हो सकते हैं। बात डन है। इन्हीं के डायगोनल्स हमारे क्या करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं ईच अदर। सेकंड क्या था हमारे पास, are perpendicular bisect of each other, किनके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होते हैं, तो देखो diagonals of a quadrilateral are perpendicular bisect of each other, rhombus और स्क्वायर के। देखो रोम्बस और स्क्वायर के क्या होते हैं, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होते हैं, इस चीज का ध्यान रखना। थर्ड पॉइंट तो क्या, क्या है हमारे पास, और equal of the diagonals are equal then it is a square और रेक्टेंगल। देखो स्क्वायर और रेक्टेंगल के डायगोनल्स क्या होते हैं, आपस में इक्वल होते हैं। इतनी बात डन है। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे मूव करेंगे हम। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, explain why a rectangle is a convex quadrilateral. जो हमारा रेक्टेंगल है वो कॉन्वेक्स Quadrilateral क्यों है। अब कॉन्वेक्स आपको पता है ना, कॉन्वेक्स मैंने क्या बताया था आपको, कॉन्वेक्स पॉलीगन। कॉन्वेक्स पॉलीगन क्या होता है हमारा, कॉन्वेक्स पॉलीगन वो होता है जिसके हमारे क्या होते हैं, इंटीरियर एंगल जो होता है, interior angle stage less than, जो इंटीरियर एंगल जिसका लेस देन होता है 180 डिग्री से, वो हमारा क्या होता है, कॉन्वेक्स पॉलीगन। ये तो मैंने आपको पीछे बताया था, ठीक है ना। तो अब इसके देखो आंसर देखते हैं, आंसर क्या होने वाला है, rectangle is a convex Quadrilateral. हम क्या मान लेते हैं, जो रेक्टेंगल हमारा क्या है, एक कॉन्वेक्स Quadrilateral है, ठीक है ना। Since it vertex are raised and both of its diagonals lie in its interior, जितने भी डायगोनल्स होते हैं लाई करते हैं इंटीरियर में, ठीक है ना। डन है बात। अब देखो all rectangles is a four side, देखना जो हमारे रेक्टेंगल्स होते हैं इंटीरियर। अब यहाँ मैं थोड़ा रेक्टेंगल के, all rectangles is a four side, एक रेक्टेंगल के कितने होते हैं, four sides of polygon होते हैं, ठीक है ना, four sides होती है। When the value of each of its interior angle is 90 degree, जो इंटीरियर एंगल की वैल्यू होती है वो कितनी होती है हमारे पास 90 degree, which is less than 180 degree. देखो सिंपल सी बात है, जो 180 डिग्री से कम होते हैं, अगर 180 डिग्री से कम होते हैं तो हमारा कैसा पॉलीगन होता है, कॉन्वेक्स पॉलीगन होता है। डन है बात। अगर कॉन्वेक्स पॉलीगन होगा, ठीक है ना, अगर 180 डिग्री से लेस होगा तो, ठीक है ना, तो thus a rectangle is a convex quadrilateral, ठीक है ना। पता लग गया ना आपको बात को, कॉन्वेक्स Quadrilateral क्यों है, क्योंकि इसके जो एंगल होते हैं 180 डिग्री से कम होते हैं, तो उनको हम क्या बोलते हैं, कॉन्वेक्स Quadrilateral बोलते हैं। अब चलते हैं हम अपने अगले पेज पे। देखो अगला क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 6, देखना ध्यान से, क्वेश्चन नंबर 6 है, ठीक है ना, इसको ध्यान से देखना। A B C is a right angle triangle, A B C क्या है हमारा, ए बी सी हमारा एक राइट एंगल ट्राइंगल है, समझ में आई बात। ए बी सी यहाँ देखो, ये और ये और ये हमारा एक राइट एंगल ट्राइंगल है। जो ओ हमारा क्या है यहाँ पे मिड पॉइंट है, ओ हमारा क्या है मिड पॉइंट है, O is the mid point of side of opposite to the right angle, ठीक है ना। अब मैं यहाँ बात करूँ तो ये वाली साइड इसके इक्वल होगी, सिंपल सी बात है, आपको देख के पता लगना चाहिए, opposite side should be equal in parallelogram. Done है बात इतनी। Explain why O is equidistance from A, कह रहा जो ओ से डिस्टेंस है ए का ये कैसे है। अब ये कैसे मैं आपको यहाँ बता देता हूँ, ओ ए बराबर हो, होगा ओ सी के, जितना डायगोनल से बीच में सेंटर पॉइंट पे बाइसेक्ट कर रहा, अगर ओ, ओ ए से डिस्टेंस यहाँ पे जितनी होगी उतना ही ओ सी की डिस्टेंस होगी, ठीक, ठीक है ना, ये बात कंप्लीट है। From A B and C, ये लिखो the dotted lines are drawn additionally to help you, मतलब ये डॉटेड लाइन बता रखी है आपको हेल्प करने के लिए। अब यहाँ पे देखते हैं, देखो इसका सॉल्यूशन देखो, since two right angle triangles make a rectangle, since two right angle triangles make a rectangle where O is the equidistance point, O क्या इक्वी डिस्टेंस पॉइंट है किसका, ए बी और सी का। डन है बात ना। ओ देखो ए का पॉइंट है, ओ सी का पॉइंट है और बी का इक्वी डिस्टेंस पॉइंट है। डन है बात इतनी। डी देखो डी क्या है, डी देखो डी भी है ना, देखो डी ओ ओ डी यहाँ पे है, तो यहाँ क्या लिखेंगे, D because O is the mid point of the two diagonals of a rectangle, दो डायगोनल्स का मिड पॉइंट क्या है, ओ है। बात डन है, दो डायगोनल्स का मिड पॉइंट है क्योंकि रेक्टेंगल के अंदर हमारे दो ही डायगोनल्स होते हैं, उनका मिड पॉइंट क्या है, ओ है। Since A C and B D are equal diagonals, हमारे जो ए सी, ये रहा ए सी डायगोनल्स किसके इक्वल होता है, ए सी और B D are equal diagonals. Done है बात। ए सी और बी डी क्या है, इक्वल डायगोनल्स हैं, ठीक है ना। जो, अ, इंटरसेक्ट कर रहे हैं किस पॉइंट पे, intersect at a point of O, ठीक है ना, at a point of O. Done है बात। So O is the equidistance from A B and A B C and D. Equidistance क्या है, A B C and D. तो यहाँ पे देखो हमारे, अ, जो हमारा थर्ड एक्सरसाइज थ्री पॉइंट था वो हमारा यहाँ पे कंप्लीट होता है। डन है बात, ठीक है ना। तो ये अगर आपको नहीं भी समझ आया तो आप वीडियो को एक नहीं दो बार देखिए, आपको क्लियर हो जाएगा। फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। डन है बात। तो यहाँ तक हमारी ये एक्सरसाइज कंप्लीट होती है। नेक्स्ट टाइम हम मिलेंगे अपने नए एक्सरसाइज में। देखिए यहाँ पे एक बहुत अच्छा मोटिवेशनल लाइन लिखा हुआ है, मैदान में हारा हुआ इंसान, मैदान में हारा हुआ इंसान, एक मिनट में ले लेता हूँ डार्क ताकि आपको दिक्कत ना हो। देखो, देखना ध्यान से, मैदान में हारा हुआ इंसान फिर से जीत सकता है, ठीक है ना। मैदान में हारा हुआ इंसान फिर से जीत सकता है, लेकिन मन से हारा हुआ इंसान कभी नहीं जीत सकता। देखो अगर आप मैदान में हार जाओगे फिर भी अगर ट्राई करोगे तो आप दोबारा जीत सकते हो, लेकिन अगर आप मन से हार गए तो इम्पॉसिबल है कि आप जीत सको। तो इसलिए, तो इसलिए आप मेहनत से पढ़ते रहो। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है तो आप उसको जाके सी आउट कर सकते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट वीडियो आपको जल्द ही मिलेगी, हमारे यहाँ नेक्स्ट चैप्टर होगा जो भी हम करेंगे आपको इस पर अपलोड कर दीजिएगा यूट्यूब के ऊपर। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching my videos.